शिव पुराण श्रीरूद्र सहिता द्वित्ते खंड अध्याय आठवा काम की हार सूत जी बोले हे रिशियो जब इस परकार प्रजापती ब्रह्मा जी ने कहा तब उनके वच्नों को सुनकर नारज जी अनन्दित होकर बोले हे ब्रामन मैं आपको बहुत धन्यवाद देता हूँ कि आपने इस दिव्य कथा को मुझे सुनाया है हे प्रबो अब आप मुझे संध्या के विशे में और बताईए कि विवा के बाद उन्होंने क्या किया क्या उन्होंने दुबारा तप किया या नहीं सूत जी बोले इस प्रकार नारज जी ने ब्रह्मा जी से पूछा उन्होंने यह भी पूछा कि जब काम देवरती के साथ विवा करके वहां से चले गए और दक्ष आदि सभी मुनी वहां से चले गए संध्या भी तपस्या के लिए वहां से चली गए तब वहाँ पर क्या हुआ ब्रह्मा जी बोले हे श्रेष्ट नारद तुम भगवान शिव के परम भक्त हो तुम उनकी लीला को अच्छी परकार जानते हो पूर्व काल में जब मैं मों में फस गया तब भगवान शिव ने मेरा मजाक उड़ाया तब मुझे बड़ा दुख हुआ मैं भगवान शिव से इर्शा करने लगा मैं दक्ष मुनी के यहां गया देवी रती और काम देव भी वहीं थे मैंने उन्हें बताया कि शिव जी ने किस परकार मेरा मजाक उड़ाया था मैंने पुत्रों से काहा कि तुम ऐसा प्रयत्म करो जिससे महादेव शिव किसी कामनिय कांती वाली स्त्री से विवा कर लें मैंने प्रभु शिव को मोहित करने के लिए काम देव और रती को तयार किया काम देव ने मेरी आग्या को मान लिया कामदेव बोले हे ब्रह्मा जी मेरा अस्त्र तो सुंदर्स्त्री ही है हताय आप भगवान शिव के लिए किसी परम सुंदरी की स्त्रिष्टी कीजिए यह सुनकर मैं चिंता में पड़ गया मेरी तेज सांसों से पुष्पों से सजे बसंत का अरंब हुआ बसंत और मल्यानन ने कामदेव की सहायता की इसके साथ कामदेव ने शिवजी को मोहने की चेश्टा की पर सफल नहीं हुए मैंने मरुत गणों के साथ पुने उन्हें शिवजी के पास भेजा बहुत प्रयत्न करने पर भी वे सफल नहीं हो पाए अतहे मैंने बसंत आदी सहचरो सहित रती को साथ लेकर शिवजी को मोहित करने को कहा फिर कामदेव प्रसंता से रती और अन्य सहायकों को साथ लेकर शिवजी के स्थान को चले गए श्रीरुद्र सहिता द्वित्ते खंड अध्याय आठवा समाप्त